दोस्तों, चुनाव का जब मौसम आता है तो लाजिम है कि पार्टियों के अंदर दल बदल तो होता ही है, लेकिन आजकल के सिनेरियो में तो हम देख रहे हैं कि कांग्रेस और अन्य पार्टियों को नेता धोखा देकर BJP में शामिल हो जाते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि BJP राजनीतिक भविष्य के लिहाज से एक सिक्योर्ड पार्टी है। लेकिन इस बार कुछ उल्टा हो रहा है। जी हाँ, इस बार हरियाणा के अंदर BJP, जेजेपी और अन्य पार्टियों ने कांग्रेस का दामन थाम लिया है। एबीपी न्यूज के मुताबिक BJP, जेजेपी और अन्य पार्टियों के नेताओं ने एंट्री कर ली है कांग्रेस के अंदर। जी हाँ, करीब दो दर्जन से ज्यादा नेताओं की ज्वाइनिंग के मौके पर बोलते हुए हुड्डा ने BJP जेजेपी की गठबंधन सरकार पर निशाना साधा। हुड्डा ने कहा कि एचपीएससी की परीक्षा यानी हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन से हरियाणा जीके खत्म करने, यूरिया बैग का वजन घटाने और कानून गो के धरने प्रदर्शन को लेकर भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने मनोहर लाल खट्टर को खूब घेरा, जो कि BJP के मुख्यमंत्री इस वक्त वो हैं। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन के जरिए असिस्टेंट एनवायरमेंटल इंजीनियर भर्ती में जारी सिलेबस पर भी टिप्पणी की कि BJP जेजेपी की गठबंधन सरकार हरियाणवी युवाओं को नौकरियों से वंचित रखना चाहती है, इस वजह से जानबूझकर ऐसे नियम बना रही है जिससे दूसरे राज्यों के जो युवा हैं उनको लाभ मिल जाए। हुड्डा ने कहा कि एचएसएससी और एचपीएससी की जो भर्तियां हैं उनमें गैर हरियाणवियों को ज्यादा तरजीह दी जाती है। बीडीपीओ, एसडीओ और सहायक पर्यावरण अभियंता और लेक्चरर से लेकर हर भर्ती में हरियाणवी जो नौजवान हैं उनके साथ साजिश हो रही है, ये कहना है भूपेंद्र सिंह हुड्डा का। हुड्डा के मुताबिक हरियाणा में भर्ती के नियमों में ऐसे बदलाव किए गए हैं कि जिन लोगों के पास हरियाणा का डोमिसाइल भी नहीं है वो खुद को हरियाणा का रेजिडेंट बता सकते हैं। वहीं हरियाणा डोमिसाइल के नियमों में फेरबदल करके पंद्रह साल की शर्त को घटाकर पांच साल कर दिया है, ताकि हरियाणा की नौकरियों में प्रदेश के जो युवा हैं उनका चयन ना हो पाए। पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने एक्स पर बाकायदा इस बाबत एक पोस्ट भी की है, जिसके अंदर उन्होंने जानकारी दी और तमाम उन नेताओं के नाम भी लिखे जो कि कांग्रेस पार्टी के अंदर आए हैं, उनका उन्होंने स्वागत किया है। दोस्तों, अगर हम बात करें हरियाणा की, तो इस वक्त मनोहर लाल खट्टर के अंदर BJP की ये सरकार चल रही है और तकरीबन आठ साल हो गए हैं मनोहर लाल खट्टर को मुख्यमंत्री बने हुए। दूसरी बार भी वो जो है काबिज हुए। और हरियाणा में इस वक्त जो सबसे बड़ा मसला है वो बेरोजगारी का मसला चल रहा है। हाल फिलहाल में भी हाई कोर्ट ने 816 शिक्षकों की भर्ती को लेकर हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग को फटकार लगाते हुए एक लाख जुर्माना जो है उनके ऊपर लगाया है। जी, इस इस पूरे मामले के अंदर हाईकोर्ट के अंदर ये पूरा तबसरा आया है जो कि जागरण डॉट कॉम पर भी छपा है। आपको बता दें कि हरियाणा में अब तक 40 पेपर लीक हो चुके हैं। ये एक ऐसी जगह है हरियाणा जहां पर पेपर लीक होना और नकल वगैरह कराना, पैसों का लेन देन करके वो कर नौकरियां आगे बढ़ाना, ये तमाम बातें हरियाणा में ज्यादा परसेंटेज में होती है। इस तरह के आंकड़े सामने भी हैं और वहां लगभग कोई भी परीक्षा ढंग से नहीं हो पा रही है। और ये कहना है हुड्डा का कि जब से BJP सरकार है, बेरोजगारी की हालत ऐसी है कि जब एकदम चतुर्थ श्रेणी, जो लास्ट श्रेणी के जो पद निकलते हैं सरकारी नौकरियों के अंदर, तो उसके अंदर लाखों युवा आवेदन करते हैं। और हैरानी की बात यह है कि इन आवेदन में पीएचडी होल्डर्स और मास्टर डिग्री होल्डर्स भी आवेदन करते हैं। वर्तमान में दो लाख सरकारी पद खाली पड़े हुए हैं और 25 लाख युवा हरियाणा के बेरोजगार हैं। इकहत्तर हजार पद तो केवल शिक्षा विभाग में ही खाली पड़े हैं। हरियाणा का हाल ये है कि बेरोजगारी के कारण धीरे धीरे हरियाणा के जो युवा हैं बर्बादी हो रहे हैं और नशे की तरफ बढ़ रहे हैं। पिछले आठ सालों से मनोहर लाल खट्टर BJP की तरफ से हरियाणा में मुख्यमंत्री हैं और इस बार तो जो पहलवानों का मसला हुआ है, साक्षी मलिक और विनेश फोगाट और जो पुनिया का मसला हुआ है, उसको लेकर तो हरियाणा के अंदर एक एंटी BJP का माहौल बनता ही जा रहा है। और हो सकता है इसी बात का नतीजा ये हो कि वक्त रहते जो ये नेता है सेफ साइड निकल रहे हैं कि अभी से हम यहाँ चले जाएं, क्योंकि अब लोकसभा चुनाव आ रहे हैं। हो सकता है कि तख्ता पलट की तैयारी अभी ही हो जाए, क्योंकि हरियाणा एक ऐसा राज्य है जहां पर कांग्रेस का अच्छा खासा दबदबा रहा है, भूपेंद्र सिंह हुड्डा की भी बहुत अच्छी सरकार रही है और अब फिर BJP की सरकार रही है। तो अन्य जो पार्टियां रहती हैं उन पर ज्यादा लोग फोकस नहीं करते हैं, लेकिन कांग्रेस BJP पर ज्यादा करते हैं। तो हो सकता है एंटी इनकम्बेंसी इस बार हो जाए और हरियाणा के लोग कांग्रेस को मौका दे दें। आप क्या कुछ कहेंगे हरियाणा के इस हाल पर, जरूर बताइए कमेंट बॉक्स में। देखते रहिए the Nation.